अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाई हूँ चिकन अंगारा, जो कि बहुत ही टेस्टी बन कर के तैयार होता है, Smokey chicken, जिसके लिए आपको चाहिए मसाले में मैं ली हूँ चार सूखी लाल मिर्च, दो टेबल स्पून साबुत धनिया, एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून ज़ीरा और ये छोटा सा बिल्कुल टुकड़ा जायफल का और एक जावित्री ली हूँ और ये दस से बारह मैं लौंग ली हूँ, छः सात हरी इलायची ली हूँ और एक दो इंच का और एक इंच का, तीन इंच का लगभग मैं सिनेमन स्टिक ली हूँ। और ये मैं तीन मीडियम साइज़ का प्याज ली थी, जिसको बिल्कुल फाइन चॉप्ड करके और इसे मैं फ्राई कर ली हूँ। और ये मैं तेरह बादाम ली हूँ और दस काजू ली हूँ। आप चाहें तो सिर्फ़ बादाम भी ले सकते हैं या चाहें तो सिर्फ़ काजू भी ले सकते हैं और चाहें तो आप कुछ भी ना लें, सिर्फ़ प्याज भी ले सकते, प्याज फ्राई। और अब मैं मसाले को रोस्ट कर लेती हूँ। मसाला में मैं धनिया, लाल मिर्च, ज़ीरा मिर्च और और काली मिर्च को ही रोस्ट करूँगी। पैन गर्म हो गया, इसके अंदर मैं सारा मसाला डाल दी हूँ। गरम मसाला मैं इसके अंदर नहीं डालूँगी और इसे लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट कर लूँगी जब तक कि इसके अंदर से एक अच्छे से खुशबू ना आने लगे। ये देखिए अच्छे से खुशबू आ गई है। और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद ये मैं गरम मसाला जो ली थी उसे डाल करके हल्का सा चला लेती हूँ ताकि ये भी हल्का सा गर्म हो जाए। और इस सबको मैं ठंडा करके और इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी सारे मसाले को। गैस का फ्लेम बंद करके ही आप गरम मसाला डालें। ये मैं एक जार ली जिसके अंदर मैं डेढ़ कप दही ली हूँ। इसमें दही ज़्यादा पड़ता है। और इसके अंदर ये मैं काजू डाल दी, बादाम डाल दी और जो प्याज को जो फ्राई की थी वो डाल देती हूँ और इसका मैं पेस्ट बना लेती हूँ सारे को डाल करके। ये मैं एक के जी चिकन ली हूँ जिसे मैं अच्छे से वॉश करके इसका जितना भी एक्सेस पानी था उसे मैं निकाल दी हूँ। और इसके अंदर वो प्याज और ड्राई फ्रूट का जो पेस्ट बनाई थी दही डाल के वो डाल दी हूँ। और जो मैं मसाला रोस्ट की थी अंगारा मसाला, वो सारा मसाला मैं डाल दी हूँ जिसे मैं ग्राइंड कर ली थी।
और अब मैं इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी हूँ दो टेबल स्पून, क्योंकि ये तीखा नहीं होता। और जिंजर गार्लिक का पेस्ट मैं डाल रही हूँ इसके अंदर तीन टेबल स्पून। इसके अंदर मैं हाफ़ कप तेल डाल दी हूँ, मैं वही तेल यूज़ की हूँ जिसमें मैं प्याज फ्राई की थी। और टेस्ट के हिसाब से मैं इसके अंदर नमक डाल देती हूँ। और ये मैं दो मीडियम साइज़ का टमाटर ली थी जिसे मैं चॉप्ड कर ली, उसे भी डाल देती हूँ। और इसके अंदर रेस्टोरेंट वाला लुक लाने के लिए मैं इसके अंदर थोड़ा सा फ़ूड कलर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या स्किप भी कर दें। और इसे मैं मैरिनेट होने के लिए डाल दूँगी। अगर आपके पास टाइम है तो दो से तीन घंटे के लिए डालें और नहीं है तो कम से कम आधा घंटे के लिए ज़रूर डाल दें। टेस्ट अच्छा आता है। ये मेरा चिकन अच्छी तरह से मैरिनेट हो गया है और ये मैं गैस का फ्लेम ऑन कर दी हूँ और इसे दो मिनट तक मैं हाई फ्लेम पर पकाऊँगी। ये दो मिनट हो गया। ये चिकन के अंदर हल्का हल्का सा उबाल भी आ गया है और अब मैं गैस का फ्लेम मीडियम करके और ढक ढक कर मैं इसे अच्छे से भून लूँगी ताकि चिकन गल भी जाए और भुना भी जाए। हाँ कवर कर करके और बीच बीच में कंटिन्यू चलाती रहूँगी ताकि चिकन जो है वो कढ़ाई में ना सटे। बीच बीच में आप चलाते रहें। ये देखिए चिकन मेरा अच्छी तरह से भुना गया है और ये सारा तेल भी ऊपर आ गया है जितना मैं डाली थी। ये देखिए चिकन मेरा गल भी गया है अच्छी तरह से। और अब मैं इसके अंदर फ्रेश धनिया डाल देती हूँ और इसे मैं मिक्स कर देती हूँ। अगर आप चाहें तो इसके अंदर पानी भी डाल सकते हैं, एक कप के लगभग, लेकिन मैं इसके अंदर पानी नहीं डालूँगी, मुझे ऐसे ही चाहिए। और अब मैं इस, ये मेरा पूरी तरह से चिकन तैयार हो गया और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। और इसके अंदर मैं एक स्टील की छोटी सी कटोरी डाल देती हूँ और ये मैं कोयला गर्म कर ली हूँ, उसे डाल देती हूँ। ये गर्म कोयला के ऊपर मैं एक टीस्पून तक घी डाल दी हूँ और इसे मैं ढक देती हूँ। ऐसे ही ढक दूँगी तीन चार मिनट के लिए ताकि इसका स्मोक अच्छी तरह से चिकन के अंदर पूरा फ्लेवर आ जाए, स्मोकी फ्लेवर। ये देखिए हो गया है और अब मैं निकाल दी हूँ। ये मेरा चिकन अंगारा तैयार हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। अगर आपको ये मेरे चिकन अंगारा की रेसिपी अच्छी लगी है तो please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.